Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे history के paper-2 के दूसरे model paper के बारे में। इससे पहले paper-2 का एक model paper मैं दे चुका हूँ, जिसमें मैंने विस्तार से हर एक चीज़ के बारे में चर्चा करा। मैंने कहा था कि इसमें 12 चैप्टर कुल मिलाकर के हम लोग पढ़ेंगे। चैप्टर वाइज वीडियो अभी मैंने प्रोवाइड नहीं करी है, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा कि हर एक चैप्टर से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को एक बार मैं बता दूंगा, फिर उसके बाद में एक model paper और मैं लाऊंगा, फिर उसके मतलब उसी के बीच में आपकी चैप्टर वाइज वीडियोस भी प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो 12 चैप्टर्स मैंने आपको बताए थे सिलेबस में। अभी कल या परसों वीडियो, परसों आपने उस वीडियो को देखा होगा। तो इटली का एकीकरण मैंने पढ़ा दिया था आपको, वहाँ से बनने वाले प्रश्नों को समझ लिया था। जर्मनी के एकीकरण से बनने वाले प्रश्नों को समझ लिया था। इसके अलावा वियना कांग्रेस और यूरोप की जो संयुक्त व्यवस्था है उससे बनने वाले प्रश्नों को समझ लिया था। इसके अलावा प्रथम विश्व युद्ध के लिए जो अग-, अ, मुख्य कारक रहे हैं, अग्रणी, अग्रणी कारक रहे हैं या कारण रहे हैं, उन कारणों के बारे में समझ लिया, वहाँ से बनने वाले प्रश्नों को जान लिया। इसके बाद में हमने पेरिस शांति सम्मेलन और वर्साय संधि जो हुई है खास करके उसके बारे में जाना। पेरिस शांति सम्मेलन में बहुत सारी संधियाँ हुई, उन सभी संधियों से बनने वाले प्रश्नों के बारे में समझा। इसके बाद में राष्ट्रसंघ का जो निर्माण हुआ, राष्ट्रसंघ का जो संगठन है उसमें कौन-कौन से लोग शामिल हैं, उसकी क्या उपलब्धियाँ रही हैं और उसमें उसकी क्या असफलता रही है, इन, इन तमाम प्रकार से मतलब इन टॉपिक से बनने वाले प्रश्नों को मैंने समझ लिया। यानी शुरुआत के छः चैप्टर से बनने वाले, अ, मैंने प्रश्नों को समझ लिया। History के paper-2 में आपको जब आप ba6thsemester में होते हैं तो आपको history ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड के बारे में पढ़ना होता है। 1815 ईस्वी से लेकर के 1945 ईस्वी का इतिहास जो यूरोप का है, history मतलब विश्व का, उसके बारे में आपको जानना होता है। तो आज हम, अ, जो है छठवें चैप्टर यानी कि, अ, सातवें चैप्टर से और बारहवें चैप्टर तक समझेंगे। यानी कि आज के वीडियो के माध्यम से हम रूस में साम्यवाद का उदय और बोल्शेविक क्रांति से बनने वाले प्रश्नों को, इटली में तानाशाही और उदय, म, कैसे होता है, तानाशाही का, मुसोलिनी का उदय इटली में कैसे होता है, जर्मनी में तानाशाही का उदय कैसे होता है, उसमें हिटलर की क्या भूमिका है, हिटलर के बारे में विस्तार से जानेंगे, उससे बनने वाले प्रश्नों को समझेंगे। कहने का मतलब ये है। वैश्विक मामलों में संयुक्त राज्य अमेरिका के बारे में समझेंगे, आर्थिक मंडी से बनने वाले प्रश्न, एफ डी रूजवेल्ट की जो न्यू डील नीति आई थी उससे बनने वाले प्रश्नों को समझेंगे। इसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जो मुख्य कारक रहे उन कारणों के बारे में जानेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में समझेंगे यानी यूएनओ के बारे में, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में जानेंगे, वही संयुक्त राष्ट्र संघ, तो उससे बनने वाले प्रश्नों के बारे में समझेंगे। तो इस तरीके से आपका आज लास्ट के छः, छः चैप्टर से बनने वाले प्रश्नों के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे। तीव्र गति से मैं आगे बढ़ने का प्रयास करूंगा, तो आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ओके। और बहुत ही बारीकी के साथ हम लोग हर चीज़ को जानेंगे, ओके। चलिए अब हम जानने का प्रयास करते हैं कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। और देखें, पहला प्रश्न है 1917 ईस्वी में बोल्शेविक क्रांति के प्रारंभ में रूस का जार कौन था? Who was the, uh, Who was the Tsar of Russia at the beginning of the Bolshevik Revolution in 1917, बताएं। तो रूस जो है एक प्रकार से प्रथम विश्व युद्ध में अत्यधिक उत्साह से सम्मिलित हुआ था और उसे समस्त रूसी जनता, विशेष रूप से अखिल जो स्लाववादी थे, उसका पूर्ण समर्थन भी प्राप्त था। रूस में जर्मन ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रिया के विरुद्ध अत्यंत कटुपूर्ण जो भावनाएं थीं और रूसियों का विचार था कि रूस की आकांक्षाओं की पूर्ति में यही दो देश बाधक थे। तो रूसी क्रांति जो हुई है ये मार्च मतलब मार्च में हुई 1917 में। और आप देखेंगे रूसी सेनाओं की भीषण पराजय से क्या हुआ कि रूस की सरकार और जनता में निराशा फैल जाती है, जार और ड्यूमा के बीच में मतभेद बढ़ते जाते हैं। तो इस तरीके से लगातार चीज़ें जो है अनुकूल नहीं होती हैं, प्रतिकूल होती जाती हैं और इस तरीके से क्रांति होती है। अब इसमें एक प्रकार से जो प्रश्न बना हुआ है ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है आपका, ठीक है। रू, रूस में जो तानाशाही है या रूस में जो एक प्रकार से तानाशाही का उदय हुआ या रूस में जो भी जारशाही का उदय हुआ, इसके बारे में अगर देखें तो कई साम्यवाद का उदय रूस में होता है और साम्यवाद का जो उदय हुआ है रूस की क्रांति से ही हुआ है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। ओके, होता ये है कि आप देखेंगे 1905 ईस्वी से रूस में आप देखेंगे रूस ईस्वी रूस में एक डेट होती है, एक जो है डेट है 22 जनवरी की, वो बड़ी फेमस डेट है, आपसे प्रश्न बन सकता है। रूस में आपको बता दूं खूनी रविवार की घटना आपसे पूछेगा कि जो ब्लडी संडे है वो किस दिन घटित हुई, तो बीस बाईस मतलब बाईस जनवरी को घटना घटित होती है। 22 जनवरी आप याद रखिएगा कि भगवान राम का जो एक प्रकार से यहाँ पर स्थापना दिवस है राम मंदिर की, वो भी 22 जनवरी है। और 22 जनवरी को ही रूस में एक कांड हुआ था, खूनी रविवार के नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। 1905 में हुआ था, तो आपसे यही प्रश्न ऑब्जेक्टिव में बनता है, ठीक है। 22 जनवरी 1905 में रूस में कौन सी घटना हुई थी, तो उन्नीस सौ मतलब खूनी रविवार की घटना, ब्लडी संडे उसको बोलते हैं। 1905 ईस्वी की क्रांति जो है, यही क्रांति जो खूनी रविवार की है, ये आगे चल करके 1917 ईस्वी में जो क्रांति होती है वो उसी क्रांति का रूप धारण कर लेती है। और 1905 ईस्वी की क्रांति के फलस्वरूप जार ने ड्यूमा, यानी ड्यूमा मतलब होता है वहाँ की संसद, वहाँ की संसद का नाम ड्यूमा है, ठीक है। तो ड्यूमा की स्थापना कर दिया। 1917 ईस्वी में क्या होता है कि रूसी क्रांति का तत्कालिक कारण था 8 मार्च को श्रमिकों के द्वारा रोटी की मांग की गई और 12 मार्च 1917 को सैनिक भी हड़ताली मजदूरों से मिल जाते हैं, जो हड़ताल के मजदूर थे उनसे सैनिक भी मिल जाते हैं और सैनिक और मजदूर अब दोनों का एक प्रकार से संगठन विरोध करने लगता है। फिर उसके दो दिन के बाद में 14 मार्च 1917 को जारशाही का पतन होता है और ड्यूमा यानी कि संसद जो है वहाँ पर एक प्रकार से अस्थायी समिति के रूप में गठित करी जाती है और पेट्रोग्राड सोवियत के जॉर्ज लेवो की अध्यक्षता अस्थायी मतलब अस्थायी सरकार की घोषणा की गई। फिर उसके बाद में आप देखेंगे कि 22 जुलाई 1917 को केरेंस्की प्रधानमंत्री बनते हैं रूस के।
ऐसे सारी घटनाएं होती हैं और इस तरीके से पूरा एक सिलसिला चलता रहता है। हालांकि जो प्रश्न पूछा गया यहाँ पर कि 1917 ईस्वी में जब बोल्शेविक क्रांति हुई रूस में, तो उस समय रूस का जार कौन था? जार जो था उस समय कौन था? अलेक्जेंडर द्वितीय, निकोलस द्वितीय या अलेक्जेंडर तृतीय, कौन था? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो निकोलस द्वितीय उस समय कौन था बोल्शेविक क्रांति के प्रारंभ में जो है 1917 में, खास करके यही था क्या वहाँ का जार। अगला प्रश्न 1917 ईस्वी की इस मतलब 1917 की रूसी क्रांति का नेतृत्व किस दल ने किया था? Which party lead the Russian revolution of 1917? बताएं। नारोदिक, सोशलिस्ट, बोल्शेविक या मेंशेविक? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोल्शेविक। इसीलिए 1917 ईस्वी की क्रांति को आप बोल्शेविक क्रांति के नाम से जानते हैं, क्योंकि बोल्शेविक दल के नेतृत्व में रूसी क्रांति जो है वो हुई थी, ठीक है, इसीलिए इसको बोल्शेविक क्रांति नाम दे दिया गया। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, प्रश्न आपसे पूछे, अगर आपसे क्या पूछ प्रश्न पूछे कि विश्व में एकजुट मजदूर का नारा जुड़ा था, the slogan united workers of the world was associate with, गौरवपूर्ण क्रांति जो इंग्लैंड में हुई थी, फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में जो हुई थी, अमेरिकी क्रांति या रूसी क्रांति। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मजदूरों की जो हड़ताल वगैरह हुई है ये यहीं पर हुई थी बोल्शेविक क्रांति में, यानी रूसी क्रांति में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि रूसी क्रांति, रशियन रेवोल्यूशन। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? When did the Bolshevik revolution take place, बताएं। तो ये बोल्शेविक क्रांति जो है ये कब हुई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी भाई, बताइएगा फटाफट से। बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917 को एक प्रकार से मुख्य रूप से आपके समक्ष आती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बोल्शेविक क्रांति के बाद वहां स्थापित सरकार का अध्यक्ष कौन था? Who was the head of the government established there after the Bolshevik revolution, बताएं। ट्रॉट्स्की या फिर अलेक्जेंडर तृतीय या फिर लेनिन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लेनिन जो था वहाँ का एक प्रकार से, सॉरी वहाँ का शासक कौन था भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। बोल्शेविक क्रांति के बाद वहाँ स्थापित सरकार का अध्यक्ष, प्रश्न क्या पूछा गया है? बोल्शेविक क्रांति के बाद, ठीक है, बाद पूछा गया है ना, वहाँ के बाद। उस समय तो अलग जो है कौन था उस समय, निकोलस द्वितीय था, ठीक है। और उसके बाद में क्या हुआ, स्थापित सरकार का अध्यक्ष जो था वो कौन था, वो कौन था भाई? लेनिन। उसका क्या नाम था? लेनिन नाम था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी की बोल्शेविक क्रांति का जनक माना जाता है किसको? तो ये जनक माना जाता है किसको बोल्शेविक क्रांति का भैया? जनक भी किसको माना जाता है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करें। जनक माना जाता है लेनिन को। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न, रूस में जारशाही का पतन कब हुआ? रूस में जारशाही का जो पतन हुआ है वो कब हुआ भैया, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। रूस में जारशाही का पतन हुआ मार्च 1917 को, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा।
आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। हमारी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, इसलिए उतनी विधिवत तरीके से क्लासेस मैं अभी नहीं ले पा रहा हूँ बोर्ड पर, ठीक है। और मैं प्रयास यही कर रहा हूँ कि जो है डिजिटल बोर्ड पर आपकी क्लास लेने का प्रयास किया जाए और डिजिटल बोर्ड के चक्कर में लगा हुआ हूँ। अगर भगवान चाहेंगे तो जो है अप्रैल अप्रैल तक मैं डिजिटल बोर्ड व्यवस्था कर लूँगा, ठीक है। लगा हूँ उसी प्रयास में। और आप लोग थोड़ा सा वीडियो वीडियो देखें, ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के पास, ओके। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, और मैं फिर डिजिटल बोर्ड जब ले लूँगा तो और और अच्छे तरीके से आपको पढ़ाने का प्रयास करूँगा। उस पर तो आसान भी होगा पढ़ाना, सारे कंटेंट आपको पीछे दिखेंगे, फिर मैं पढ़ाऊँगा समझाऊँगा तो और अच्छा आपके समझ में आएगा, ठीक है। तो मैं लगा हुआ हूँ प्रयास में, आप भगवान अगर चाहेंगे तो फिर व्यवस्थित हो जाएंगे और अच्छे तरीके से आपके लिए मैं प्रयास करूँगा, ठीक है। तो प्रयास जो है आगे देखिए, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मुसोलिनी ने लेटरन समझौता किससे किया था? मुसोलिनी का पूरा नाम था बेनिटो मुसोलिनी। जन्म हुआ था 29 जुलाई को अठारह सौ तिरासी में उत्तरी इटली के रोमेग्ना नाम का एक नगर है, वहीं पर हुआ था। और 1912 ईस्वी में मुसोलिनी जो था इसको प्रमुख समाजवादी पत्र यानी अवंती का संपादक नियुक्त किया गया। मुसोलिनी ने मिलान से पापोलो डी इटालिया नामक समाचार पत्र निकाला। 1916 में मुसोलिनी इटली की सेना में शामिल हो जाता है। इसके बाद में आप देखते हैं मुसोलिनी जो है एक प्रकार से एक इतावली फांसीवादी यानी कि फासिस्टवाद संगठन बनाता है। ये फासिस्ट स्वयंसेवक सैनिक काली कुर्ती पहनते थे, इसीलिए इनको ब्लैक शर्ट्स भी बोलते थे, कभी काली कुर्ती दल, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से मुसोलिनी जो था ये इटली में ज़्यादा एक प्रकार से मुसोलिनी की विदेश नीति हो या अन्य चीज़ें, इटली में बड़ा प्रभाव जमा के रखा था इसने मुसोलिनी ने, ठीक है। तो मुसोलिनी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा परीक्षा में आपसे बनेंगे, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, प्रश्न है कि मुसोलिनी जो है इसने लेटरन जो ले लेटरन समझौता ये किससे किया था? लेटरन समझौता जब मुसोलिनी ने किया था ये किससे किया था भैया? ये किससे किया था? किया था पोप पायस ग्यारहवां से। किससे किया था? पोप पायस ग्यारहवां से इन्होंने किया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, फांसीवादी आंदोलन सबसे पहले विकसित हुआ, बताएं। Fascist movement first of all developed Germany में, यूएसएसआर में या यूएसए में या फिर इटली में? तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इटली में, ठीक है। कहाँ पर भैया? इटली में। Option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न है, बे, बेनिटो मुसोलिनी पहली बार इटली के प्रधानमंत्री कब बने? तो बेनिटो मुसोलिनी जो है इटली के प्रधानमंत्री कब बने पहली बार? तो ये बने थे 30 अक्टूबर 1922 को। ऑप्शन नंबर इसका डी डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़िया प्रश्न परीक्षा में आएगा, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बेनिटो मुसोलिनी का जन्म कब हुआ था? बताएं, when was Benito Mussolini born? तो इसका मैंने शुरुआत में आपको बताया था इसका जन्म कब हुआ था भैया, मुसोलिनी का जन्म कब हुआ था, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। उनतीस जुलाई अठारह सौ तिरासी, उनतीस जुलाई अठारह सौ तिरासी सी ऑप्शन में आपका दिया करेक्ट आंसर हो जाएगा, C option is right answer. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बेनिटो मुसोलिनी का जन्म कहाँ हुआ था? Where was the Benito Mussolini born? बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। बेनिटो मुसोलिनी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? इसका जन्म हुआ था भैया कहाँ पर? रोम आगरा में इसका जन्म हुआ था, ये बात ध्यान रखेंगे। अच्छा, इसकी मृत्यु कब हुई थी? बेनिटो मुसोलिनी की मृत्यु कब हुई थी? इसकी मृत्यु 28 अप्रैल 1945 को हुई थी। जन्म 29 जुलाई अठारह सौ तिरासी को हुई थी, हुआ था। अगला प्रश्न है, बेनिटो मुसोलिनी को 1912 में किस समाचार पत्र का संपादक नियुक्त किया गया था? तो इसको किस समाचार पत्र का जो है संपादक नियुक्त किया गया था 1912 में? मैंने आपको बताया था 1912 में अवंती समाचार पत्र का संपादक नियुक्त किया गया, इसका ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किस पार्टी ने बेनिटो मुसोलिनी को निष्कासित कर दिया था? Which party expelled Benito Mussolini? श्रम, रिपब्लिकन, समाजवादी या राष्ट्रवादी? फटाफट से आप बताएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यानी किस पार्टी ने मुसोलिनी को निष्कासित कर दिया था भैया? तो उस पार्टी का नाम है Samajwadi party, socialist party. D option correct answer होगा। अगला प्रश्न है, बेनिटो मुसोलिनी के सशस्त्र स्वयं सेवकों को कैसे जाना जाता है? तो उनको जाना जाता है भैया काली कुर्ती, black shirt. Option number आ correct answer होगा। इटली द्वितीय विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था? When did Italy join world war second? तो इटली वर्ल्ड वार सेकंड में जो शामिल हुआ था वो कब शामिल हुआ था भैया? वो शामिल हुआ था 10 जून 1940 को। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। देखिए बढ़िया प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, नारी नाजीवादी के दर्शन में, अच्छा नाजीवाद या तानाशाही या जो उदय हुआ है आप देखेंगे हिटलर जर्मनी में जो था वहीं पर आप देखेंगे इसका वो होता है, ठीक है, नाजीवाद पार्टी का निर्माण होता है। युद्ध समाप्त हो जाने पर हिटलर की नियुक्ति सेना के गुप्तचर विभाग में हो जाती है, ठीक है, और उसके बाद में म्यूनिक के सेना केंद्र में रखा गया इसको। म्यूनिख शांति का केंद्र था। सेना को ज्ञात हुआ कि श्रमिकों में राजनीतिक पार्टी बनाने का प्रयास हो रहा था। उस समय जर्मनी में साम्यवाद का प्रभाव जो था वो बढ़ रहा था। हिटलर को आदेश दिया गया कि वह इन श्रमिक गतिविधियों का पता लगाए। म्यूनिक के छह श्रमिकों ने श्रमिक दल बनाया जिसकी बैठक एक बियर हॉल में रखी गई। हिटलर ने इस बात या इस दल की बैठकों में भाग लिया और सेना की नौकरी छोड़ दी और दल का सातवां सदस्य बन गया। हिटलर ने इस दल का नाम बदल करके राष्ट्रीय समाजवादी श्रमिक जर्मन मतलब जर्मन श्रमिक दल रखा, जिसको शॉर्ट फॉर्म में नाजीवाद कहते हैं। राष्ट्रीय समाजवादी जर्मन श्रमिक दल को ही नाजीवाद कहा गया। हिटलर जो है इसका एक प्रकार से उसमें शामिल था। नाजीवादी पार्टी नाम का एक समाचार पत्र भी बाद में निकाला गया, उसमें कई सारी नीतियाँ बनाई गई। तो ये नाजीवाद था, ठीक है।
ये जर्मनी से रिलेटेड है और हिटलर से रिलेटेड है, ध्यान रखिएगा, ओके। और हिटलर की अगर बात की जाए तो हिटलर, हिटलर का जन्म 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी को हुआ था ऑस्ट्रेलिया के एक ब्राउनो नाम का शहर होता है ऑस्ट्रेलिया में, वहीं पर था। हिटलर जो था बचपन से चित्रकार बनने का प्रयास कर रहा था, बनना चाहता था। इसके लिए उसने वियना के फाइन आर्ट्स अकादमी में आवेदन भी किया, लेकिन असफल रहा। 1913 ईस्वी में हिटलर म्यूनिख शहर गया और 1914 में प्रथम विश्व युद्ध छिड़ने पर वह सोलहवीं जो है बवेरियन रिजर्व इन्फेंट्री रेजिमेंट में शामिल हो गया। और प्रथम विश्व युद्ध में हिटलर को अपने वीरतापूर्ण कार्यों के लिए इसको आयरन क्रॉस के तमगे से सम्मानित भी किया गया था। और जर्मनी की हार वर्साय की संधि की संधि जो हुई अपमानजनक थी और हिटलर के अंदर इस चीज़ की प्रतिशोध जो है बहुत दिनों से लगी हुई थी। और जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो जाता है उसके बाद में हिटलर गुप्तचर विभाग में स्थापना इसकी करी जाती, मैंने अभी शुरुआत में बताया। फिर हिटलर को गुप्तचर अधिकारी के रूप में जर्मन वर्कर्स पार्टी की गतिविधियों पर नजर रखने का आदेश दिया गया। बाद में उसी पार-, पार्टी का एक प्रकार सदस्य बन जाते हैं ये, ठीक है। राष्ट्रवादी और मार्क्सवादी विच-, विचारों मतलब विरोधी विचारों से प्रभावित किया। कई सारे विचार जो है हिटलर को जर्मन वर्कर्स पार्टी के अच्छे लगे और 1919 में हिटलर वो उस पार्टी में सदस्यता ले लेता है। उसके बाद में फिर वहीं से एक प्रकार से नाजी दल का गठन होता है। तो प्रश्न ये पूछा जाता है, प्रश्न आपसे ये पूछा गया है कि नाजीवाद के दर्शन में सबसे मुख्य सिद्धांत क्या था। नाजीवाद के दर्शन में, नाजीवाद के विचारों में सबसे मुख्य विचार की अगर बात की तो यहूदियों का विरोध था। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, हिटलर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है या सही है, बताएँ फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो हिटलर के कत-, जो है बारे में इनमें से जो कथन सही है, इनमें से आप देखेंगे उसका जन्म अठारह सौ नवासी में ऑस्ट्रिया में हुआ था। ऑस्ट्रिया में नहीं हुआ था उसका जन्म, कहाँ पर हुआ था भैया? सॉरी ऑस्ट्रिया, बिल्कुल ऑस्ट्रिया। उसका प्रश्न क्या पूछा, कौन सा कथन सही, कौन सा कौन सा कथन सही है, ठीक है, करेक्ट। देखिए उन्नीस अठारह सौ नवासी में उसका जन्म हुआ था, बीस अप्रैल अठारह सौ नवासी को हुआ था, ऑस्ट्रिया में हुआ था उसका जन्म, बिल्कुल ठीक बात है, ऑस्ट्रिया के ब्राउनो शहर में उसका जन्म हुआ था। 1919 में वह जर्मन वर्कर्स पार्टी में शामिल हो गया। 1919 में जर्मन वर्कर्स पार्टी में शामिल हुआ था, बिल्कुल शामिल हो गया था, ठीक है, हम्म, बिल्कुल शामिल हो गया था, ये बात भी बिल्कुल सही है। महामंदी में नाजीवाद एक जन आंदोलन बन जाता है, ये भी ठीक बिल, बिल्कुल बात है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल ठीक हो गया, यानी ये तीनों कथन सही है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B option is right answer इसका, ठीक है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप लोग लगा देंगे इसका B option is right answer. इनमें से तीनों कथन बिल्कुल सत्य हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
छठा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जर्मनी में नाजी पार्टी का नेता कौन था? जर्मनी में नाजी पार्टी का जो नेता था वो कौन था भैया? एडोल्फ हिटलर जो था ये नेता था। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन सर, नाजीवादी वाद किस देश में एक राजनीतिक विचारधारा के रूप में उभरा? नाजीवाद जो है वो खास करके जर्मनी में एक विचारधारा के रूप में उभरा। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। एडोल्फ हिटलर की आत्मकथा का शीर्षक क्या था जिसमें उन्होंने जर्मनी के लिए अपनी राजनीतिक विचारधारा और भविष्य की योजनाओं की रूपरेखा दी थी? तो उस आत्मकथा का क्या शीर्षक है भाई? उस आत्मकथा का शीर्षक है मीन कैफ। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसका क्या था? मीन कैफ उसका नाम था। कारावास के दौरान हिटलर ने अपनी आत्मकथा लिखी थी, उसका नाम था मीन काप। मीन काप मतलब मेरा संघर्ष, ठीक है। हिटलर यूथ का निर्माण भी हिटलर के द्वारा किया गया था 1926 में, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और एक बात और, एक बात और, हिटलर ने नाजी पार्टी के बैनर में खास करके यहाँ पर आप देखेंगे जो प्रश्न है, नाजी विचारधारा में स्वास्तिक शब्द किसका प्रतीक है? तो आप देखेंगे स्वास्तिक शब्द जो है हिटलर ने नाजी पार्टी के बैनर में हिंदू धर्म के प्रतीक स्वास्तिक का चुनाव किया और इसे एक लाल पृष्ठभूमि के अंदर एक सफ़ेद सर्कल में रखा, ठीक है, इस स्वास्तिक चिन्ह को। और इसका प्रतीक क्या था, प्रश्न ये पूछा गया है, तो इसका प्रतीक जानते हैं क्या था? इसका प्रतीक था भैया, इसका प्रतीक था आर्य की शुद्धता। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, नाजी पार्टी के द्वारा विपक्षी समूहों को डराने और खत्म करने के लिए गठित अर्धसैनिक दस्तों को क्या कहा जाता था? बताएँ। नाजी पार्टी द्वारा विपक्षी समूहों को डराने और खत्म करने के लिए गठित जो अर्धसैनिक दस्ते होते थे उनको क्या कहते थे? उनको बोलते थे क्या भाई? उनको बोलते थे ब्राउन शर्ट। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, हिटलर की विदेश नीति का मुख्य उद्देश्य क्या था जिसके कारण द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ गया? तो हिटलर की विदेश नीति का जो मुख्य जो उद्देश्य था वो क्या था? वो उद्देश्य था जर्मन क्षेत्र का विस्तार करना, ठीक है। और इसी कारण से आप देखेंगे जर्मन क्षेत्र का, अच्छा द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्रों में जो शामिल था उसमें कौन कौन से देश शामिल थे? उसमें जर्मनी, इटली और जापान, ये तीन देश शामिल थे, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ओके। और हिटलर के नेतृत्व में 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मन सेना ने पोलैंड पर हमला किया, जिससे द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत होती। तो 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मन सेना जब पोलैंड पर आक्रमण करती, वहीं से द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत होती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ओके। अच्छा, हिटलर की मौत जानते कैसे हुई? हिटलर ने अपनी पत्नी, उसका नाम था ईवा ब्राउन, उसके साथ 30 अप्रैल 1945 को बर्लिन में एक बंकर था, उसी बंकर में अपने विवाह के एक दिन बाद ही आत्महत्या कर ली थी, ठीक है। हिटलर की ये एक प्रकार से स्टोरी है, ये ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। एक बार अपने सभी दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और दस-दस व्यक्तियों के पास आप में से सभी लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। बताएं, रूजवेल्ट अमेरिका के राष्ट्रपति चुने गए। रूजवेल्ट अमेरिका के चौथे राष्ट्रपति चुने गए भैया। तो रूजवेल्ट अमेरिका के जो है कब राष्ट्रपति चुने गए? 1932 में राष्ट्रपति चुने गए। बी ऑप्शन। 100 दिन का संबंध है, 100 दिन का संबंध किससे? कांग्रेस, न्यायपालिका, सीनेट या कार्यपालिका? तो इसका संबंध किससे है भैया? कांग्रेस से है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अमेरिका से रिलेटेड है ये प्रश्न, अमेरिका का की कांग्रेस। अगला प्रश्न, अमेरिका की न्यू डील नीति आई थी उसी से रिलेटेड। अगला प्रश्न, न्यू डील का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष क्या था? उद्योग नीति, कृषि नीति, बैंकिंग नीति, सामाजिक सुरक्षा। न्यू डील का जो सबसे वो था वो था सोशल सिक्योरिटी यानी कि सामाजिक सुरक्षा। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। श्रमिक संघों के अधिकारों को पहली बार मान्यता कब दी गई? श्रमिक संघों को पहली बार मान्यता दी गई थी कब? मतलब कि मान्यता दी गई थी तो फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के द्वारा दिलवाई गई थी। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। न्यू डील में औद्योगिक नीति का सबसे विवादास्पद पक्ष क्या था? तो न्यू डील नीति में जो सबसे औद्योगिक नीति का सबसे विवादास्पद पक्ष था वो इनमें से था उद्योगों की आचार संहिता। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, उद्योगों की आचार संहिता। आपसे पूछा जाए कि जो है न्यू डील नीति जो है किसके द्वारा पेश की गई थी, तो आप बताएंगे अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट के द्वारा पेश की गई थी, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, उन्नीस सौ उनतीस में महामंदी के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? हर्बर्ट हूवर जो थे उस समय वो थे, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। तो इस तरीके से और एक प्रश्न आपसे बनता है एग्जाम में, जो है अमेरिका से ही रिलेटेड है, ब्लैक ट्यूसडे। ब्लैक जैसे खूनी रविवार की घटना जो थी, ऐसे ही अमेरिका में ये एक मतलब एक घटना हुई है मंगलवार के दिन, इसीलिए उसको ब्लैक ट्यूसडे कहते हैं। तो कौन सा दिन है आपसे प्रश्न बन सकता है। 29 अक्टूबर, ठीक है, 29 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस की जो घटना है इसको एक प्रकार से मंगलवार के दिन हुई थी, इसी इसको ब्लैक ट्यूसडे बोलते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। मेरी थोड़ी तबीयत खराब है, ठीक है, और इसलिए थोड़ा सा बहुत थोड़ा मैं धीरे धीरे आपसे बोल पा रहा हूँगा, ठीक है। देखिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पर अगला आ चुका है, रोम, बर्लिन, टोक्यो धुरी का निर्माण कब हुआ? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। बढ़िया प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध से रिलेटेड प्रश्न है।
सॉरी, द्वितीय विश्व युद्ध से रिलेटेड प्रश्न है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आपसे पूछा गया है, रोम, बर्लिन और टोक्यो धुरी का निर्माण कब हुआ? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतीस, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस is right answer. Rome, Berlin, Tokyo धुरी का निर्माण जो हुआ उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। अगला प्रश्न, सोवियत संघ पर आक्रमण करने की जर्मनी की जो योजना थी उसको क्या कोड दिया गया था, यानी किस नाम से कोड किया? ऑपरेशन सी लायन, ऑपरेशन क्रासबो या ऑपरेशन बारबरोसा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑपरेशन बारबरोसा, ठीक है। ऑपरेशन बारबरोसा जो है ये सोवियत संघ पर आक्रमण करने की जर्मनी की योजना को एक प्रकार से इसी कोड से एक प्रकार से आंका गया था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, किसने कहा था कि मैं आक्रमण करूंगा, आत्मसमर्पण नहीं करूंगा? आत्मसमर्पण नहीं, समझौते की बात बच्चों जैसी है, ये बात किसका कथन है? ये हिटलर कहता था, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, अच्छा, कब द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कब से हुई? उन्नीस सौ उनतालीस से हुई, 1945 तक चला, छः वर्षों तक लड़ा गया। द्वितीय विश्व युद्ध में दो विरोधी दल हुआ करते थे, एक एक था आपका मित्र राष्ट्र, ठीक है, मित्र राष्ट्र में वैसे शामिल थे आपके ब्रिटेन, ठीक है, यानी इंग्लैंड, इसके अलावा फ्रांस शामिल था, पूरा ब्रिटेन शामिल था, ब्रिटेन में दो तीन चार देश थे, ये वेल्स वगैरह सब उसी में थे, ठीक है, आयरलैंड वगैरह। इसके अलावा अमेरिका शामिल था मित्र राष्ट्रों में, अमेरिका के अलावा रूस भी शामिल था इसमें, ठीक है। यानी चार देश ये मुख्य रूप से थे, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और रूस। ये अमेरिका और रूस तो पावरफुल शक्तियाँ थी, फ्रांस और ब्रिटेन भी उस समय पावरफुल ही हुआ करते थे, ठीक है। इसके बाद में जो धुरी राष्ट्र थे वो दूसरा गुट था। धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्रों के बीच में युद्ध हो रहे थे, ठीक है। धुरी राष्ट्रों में मुख्य रूप से जर्मनी जो था एक प्रकार से वो शामिल था। जर्मनी के अलावा इटली और जापान, इटली, जापान और जर्मनी, ये तीन देश जो थे मुख्य रूप से धुरी राष्ट्रों में एक प्रकार से सम्मिलित थे। द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ होने के कई कारण थे। पहली बात तो वर्साय की संधि में गड़बड़ हुई थी, दूसरी बात तुष्टिकरण की नीति चल रही थी, राष्ट्र संघ जो था, जो बनवाया गया था प्रथम विश्व युद्ध के बाद में, वो दुर्बल पड़ता जा रहा था, उसका कोई सुना, उसका कोई सुनता ही नहीं था। आर्थिक मंदी उस समय पूरे संसार में फैली हुई थी। जर्मनी और जापान में सैन्यवाद का उदय हो रहा था, वहाँ पर सेनाएं एकदम से फड़फड़ा रही थी, सेनाएं बहुत ज़्यादा थी। अच्छा, जर्मनी वगैरह को लगा था कि बहुत जल्दी युद्ध को मैं समाप्त कर दूंगा, मुश्किल से छः महीने या सात महीने में मैं इन सभी मित्र राष्ट्रों को यहाँ से जो है दबोच लूँगा, भगा दूंगा और हरा दूंगा। लेकिन क्या होता है कि भाई जितना इन्होंने अपने दुश्मन को कमज़ोर समझा, इसीलिए जो है द्वितीय विश्व युद्ध में भी धुरी राष्ट्रों की पराजय होती है, ये बात ध्यान रखेंगे। इटली का नेतृत्व फांसीवादी विचारधारा का समर्थक मुसोलिनी कर रहा था। जर्मनी का नेतृत्व समय नाजीवादी विचारधारा का समर्थक एडोल्फ हिटलर कर रहा था। ऐसे जापान में आप देखते हैं, ठीक है, जापान भी एक प्रकार से उस समय अपने उफान पर था, जापान भी एक प्रकार से चकर मकर कर रहा था। तो ऐसे में क्या है, अमेरिका ने दो ठो बम उठा के फेंक दिया, काम खत्म। तो फिर बाद में एकदम से अमेरिका को पछतावा भी हुआ, बम गिराया था, ठीक है, अमेरिका ने, ठीक है, तो फिर दिक्कत हुई थी। अच्छा, सोवियत संघ पर जर्मनी के आक्रमण करने की योजना जो थी, वही प्रश्न पूछा गया, तो उसको बारबरोसा बोलते थे, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? मुसोलिनी, विंस्टन चर्चिल, रूजवेल्ट या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से आप बताने का प्रयास करें। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे भैया? विंस्टन चर्चिल थे उस समय। Option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध की जर्मन सेना का नेता कौन था? Who was the leader of the German military of W W I I? बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मन सेना का जो नेता था वो कौन था? हिटलर, चर्चिल, चर्चिल तो प्रधानमंत्री हैं, रूजवेल्ट भी नहीं था, मुसोलिनी भी नहीं था। इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हिटलर इज राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, हिटलर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे। प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सोवियत संघ का नेता कौन था? तो सोवियत संघ का नेता कौन था भैया? सोवियत संघ का जो है जो नेता था वो था फ्रैंकलिन रूजवेल्ट। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के कमांडर जनरल कौन थे? उस समय जापान के जो कमांड जो है कमांडर जनरल थे वो कौन थे? फटाफट से आप बताएंगे। तो हिदेकी तोजो जो थे ये जापान के क्या थे? कमांडर जनरल थे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। ये सब प्रश्न आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध कौन सा था? द्वितीय विश्व युद्ध का जो अंतिम युद्ध था वो कौन सा युद्ध था? अटलांटिक का युद्ध था। ओके, तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर क्या, सॉरी एक मिनट, प्रश्न क्या पूछा गया? द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध कौन सा था ना? द्वितीय विश्व युद्ध का जो अंतिम युद्ध था वो था ओकिने ओकिनावा का युद्ध। कौन सा युद्ध था भैया? ओकिनावा का युद्ध। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओकिनावा का जो युद्ध था ये द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, ओकिनावा का युद्ध, क्लियर। अच्छा, अमेरिका ने जो अमेरिका ने जो बम गिराया था हिरोशिमा पर, वो कब गिराया था? तो 6 अगस्त 1945 को गिराया था। हिरोशिमा शहर पर पहला बम गिराया था। पहले बम का नाम था लिटिल बॉय, और उसके बाद में दूसरा बम गिराया था 9 अगस्त को, तीन दिन बाद, नागासाकी शहर में, जापान के, 1945 में ही। उसका नाम था फैटमैन। तो लिटिल मैन और फैटमैन नाम के दो, लिटिल बॉय और फैटमैन, ये दो बम गिराए थे, ये बात ध्यान रखेंगे। और 14 अगस्त को, यानी कि 9 अगस्त के लगभग पाँच दिन के बाद में 14 अगस्त 1945 को जापान ने बिना किसी शर्त के अमेरिका के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया और इसी के आत्मसमर्पण के साथ 14 अगस्त 1945 की डेट को द्वितीय विश्व युद्ध जो है वो समाप्त हो जाता है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। 30 अप्रैल 1945 को हिटलर ने आत्महत्या कर ली थी, ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है। रूसी सेना ने 21 अप्रैल 1945 को बर्लिन यानी जर्मनी की राजधानी थी उस समय, उस पर कब्जा कर लिया। इस तरीके से आप देखेंगे कि अलग-अलग राष्ट्रों ने मिल करके जो है जैसे इटली के जो रोम शहर है, 4 जून 1944 को रोम को अपने नियंत्रण में ले लिया मित्र राष्ट्रों ने। फिर उसके बाद में 24 अप्रैल 1945 को मुसोलिनी को एक फासिस्ट विरोधी ने गोली मार करके हत्या कर दी मुसोलिनी की। इस तरीके से आप देखेंगे धीरे धीरे करके सारी चीज़ें होती जाती हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? द्वितीय विश्व युद्ध का अंतिम युद्ध कौन था? ओकिनावा का युद्ध। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। संयुक्त राज्य अमेरिका किस वर्ष द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका जो है द्वितीय विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ था भैया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो शामिल हुआ था वो कब शामिल हुआ था, फटाफट से आप बताएंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 1941, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1941 में शामिल हुआ था कौन? अमेरिका। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, जापान ने पार्ल हार्बर में स्थित अमेरिकी नौसैनिक बेड़े पर हमला कब किया था, बताएंगे। और इसी हमले के साथ जो है शुरू हुआ था द्वितीय, मतलब अमेरिका जो है इसी विश्व युद्ध के मतलब कि इसी हमले के बाद में फिर शामिल हुआ था। यानी 7 अगस्त 1941 ईस्वी को क्या हुआ, जापान ने क्या किया, पार्ल हार्बर में स्थित जो अमेरिकी सैनिक नौसेना था, जो बेड़ा जा रहा था, उसी बेड़े पर हमला कर दिया। और जब अमेरिकी बेड़े पर हमला हुआ तो 1941 में फिर जब अमेरिकी नौसैनिक मारे गए तो अमेरिका फिर हम जो है एकदम से जो है युद्ध में आ गया। और जब अमेरिका युद्ध में आ गया, भाई अमेरिका बड़ी शक्ति थी उस समय भी, तो फिर जब अमेरिका आ गया तो फिर अब जापान ने ही चूँकि मारा था, तो जापान के जो है जापान को मारने के चक्कर में फिर अमेरिका जो है एकदम से बम बम उसके पास उस समय परमाणु बम सबसे ज़्यादा उसी के पास था, तुरंत जो है लगा दिया। तो इस तरीके से आप देखेंगे जो है जापान जो था उसने पार्ल हार्बर में स्थित अमेरिकी नौसैनिक बेड़े पर जब हमला किया, उसके बाद में फिर अमेरिका से और जापान की दुश्मनी धीरे धीरे बढ़ती जाती है। और इसके हिसाब से आप देखते हैं 1945 में जो लिटिल मैन और लिटिल बॉय और फैट मैन नाम के दो परमाणु हमले किए गए, ठीक है। वो कोड था, इसका एक प्रकार से नाम था फैट मैन और लिटिल बॉय, एक कोड था, ठीक है। हिरोशिमा पर गिराया गया था, नागासाकी पर दूसरा गिराया गया था, क्लियर। तो इस तरीके से ये द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई, सेकंड वर्ल्ड वार। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। किस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई? In which conference was the United Nations established? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके और परीक्षा में आ सकता है, तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
किस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी? किस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी भैया? फटाफट से आप बताएंगे। सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में हुई थी। Option number the correct answer होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी बताएं। When was the United Nations established? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो हुई थी कब हुई थी? फटाफट से आप बताएंगे। बिल्कुल 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना हुई थी, ये बात भी ध्यान रखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की। ओके, यूएनओ का पूरा नाम क्या है? यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का पूरा नाम है, मतलब जो राष्ट्र संघ था उसी का नाम बाद में बदल करके राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र जो था यूएन बाद में हो जाता है इसका नाम, ठीक है। लेकिन फिर एक प्रकार से आप देखें इसकी स्थापना 24 अक्टूबर को हुई थी। ओके, संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस इसी दिन मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना हुई इसका मुख्य उद्देश्य था अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना। और इसका जो मुख्यालय है ये उन्नीस सौ बावन में बन करके तैयार होता है। संयुक्त राष्ट्र संघ मुख्यालय के लिए भूमि जॉन डी रॉकफेलर नाम के व्यक्ति ने दान करी थी, उसका नाम था जॉन डी रॉकफेलर। उसने दान में दिया था भूमि संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय बनाने के लिए। संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में दस हज़ार शब्द, एक सौ ग्यारह अनुच्छेद और उन्नीस अध्याय हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के जो चार्टर अधिनियम है उसमें। और संयुक्त राष्ट्र संघ की जो मुख्य व्यवस्थापिका है उसका नाम है महासभा, उसको महासभा के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये सब प्रश्न आपसे बन सकता है। ओके, और संयुक्त राष्ट्र संघ यानी जो इसका घोषणा पत्र है, चार्टर है, उसकी मूल प्रति अमेरिका के राष्ट्रीय जो है पूरा लेखागार में रखी हुई है। संयुक्त राष्ट्र में वर्तमान महासचिव जो हैं पुर्तगाली निवासी एंटोनियो गुटेरस एक प्रकार से हैं। और संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी जो होता है उसी को महासचिव कहा जाता है। उसका पाँच साल का कार्यकाल होता है महासचिव का, ठीक है। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो हुई है वो कब हुई? भारत मतलब भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? तो तीस अक्टूबर 1945 को बना था, ये बात ध्यान रखेंगे। और संयुक्त राष्ट्र संघ में hindi में भाषण देने वाले जो पहले व्यक्ति थे वो श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र संघ की या संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला भारतीय अध्यक्ष जो बनी थी वो श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित थी जो बनी थी, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है भैया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय अवस्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय अवस्थित है वो अवस्थित कहाँ पर है भैया? न्यूयॉर्क सिटी में। Option number the correct answer होगा। संयुक्त राष्ट्र शब्द किसने दिया था? संयुक्त राष्ट्र शब्द की अगर बात की जाए तो किसने दिया था? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने दिया था। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पचास देशों के प्रतिनिधियों ने 26 जून 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर का प्रारूप कहाँ तैयार किया था? तो जो है कहाँ पर तैयार किया था भैया? ये तैयार किया गया था कहाँ पर? सैन फ्रांसिस्को में। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहाँ पर? सैन फ्रांसिस्को में तैयार किया गया था। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है 1945 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के समय कितने सदस्य देश उसमें शामिल थे? तो कितने सदस्य देश शामिल थे उसमें? इक्यावन सदस्य देश जो थे वो शामिल थे। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है वर्तमान समय में यानी उन्नीस अगर देखिए 2022 के आसपास 2022 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र संघ के में सदस्य राष्ट्रों की संख्या कितनी है? 1922 का जो आंकड़ा है उसके अकॉर्डिंग बताएँ। 1922 के आंकड़े के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे वो 2022 में संयुक्त राष्ट्र संघ के अगर राष्ट्रों की संख्या अगर आप देखेंगे तो लगभग आपकी एक सौ तिरानबे के आसपास। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग है इनमें से? देखिए महासभा, सुरक्षा परिषद और आर्थिक और सामाजिक परिषद, ये सभी हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त तो सभी। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है एग्जाम में, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कुल कितने अनुच्छेद और कितने अध्याय हैं? तो मैंने आपको बताया था 111 जो है इसमें अनुच्छेद हैं और 19 जो है अध्याय हैं। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ? तो मैंने आपको बताया था भारत जो शामिल हुआ है कब शामिल हुआ है? भारत 30 अक्टूबर 1945 को शामिल हुआ है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ओके। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर स्थित है? हेग में स्थित है, नीदरलैंड में पड़ता है हेग, वहाँ पर स्थित है। लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के तहत यूएन बीवेन की स्थापना की गई है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी को किस नाम से जानते हैं? हैमर सोल्ड लाइब्रेरी के नाम से जानते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो कार्यकारिणी है यानी कार्यपालिका है उसको सुरक्षा परिषद कहते हैं। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी जिसको आप यूनिसेफ बोलते हैं उसका मुख्यालय आपसे पूछता है तो न्यूयॉर्क यानी अमेरिका में है। डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन वो भी संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत ही आता है तो उसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन जिसको आप यूनेस्को बोलते हैं उसका मुख्यालय पेरिस में, फ्रांस की राष्ट्रपति मतलब राजधानी है वो। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये संयुक्त राष्ट्र के बाद में बनने के बाद में जो है आई। और संयुक्त राष्ट्र संघ में छः आधिकारिक भाषाएं हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की छः आधिकारिक भाषाएं हैं और जिनमें बड़े उसकी बात है, लज्जा की बात है कि अपनी hindi भाषा उसमें नहीं है। अंग्रेजी है, फ्रेंच है, ठीक है, रूसी है, अरबी है, ठीक है, और इसके अलावा चाइनी है और स्पेनिश है। देखिए इसमें आप देखेंगे अंग्रेजी का तो होना तय है, फ्रेंच भी, फ्रांस भी शामिल है, उसका अस्थायी देश है ना, अस्थायी देश जो शामिल हैं उन्हीं के जो भाषा है मुख्य रूप से वो उसमें ज़्यादा है। बीटो जिनको मिला हुआ है, ठीक है, सुरक्षा परिषद के जो पांच देश हैं उनके पास बीटो है, ठीक है, और भारत उसमें शामिल होना चाहता है लेकिन जो है उसमें रोक देता है वो, क्या बोलते हैं, चाइना, ठीक है। पांच देश कौन कौन से शामिल हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा मतलब सुरक्षा परिषद के जो वो हैं जिनको बीटो प्राप्त है, उसमें पहला देश है रूस, दूसरा देश है अमेरिका, तीसरा है ब्रिटेन, ठीक है, और चौथा है फ्रांस, पांचवा है आपका रसिया, ठीक है।
एक मिनट, अस्थायी सदस्य में अमेरिका हो गया आपका, अमेरिका हो गया, रूस हो गया, ग्रेट ब्रिटेन हो गया, ठीक है, फ्रांस हो गया और चाइना हो गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा, चीन, ठीक है। तो इस तरीके से ये सब देश शामिल हैं और भारत शामिल हो जाए हो जाए, लेकिन अगर इनमें से कोई एक देश यानी पांचों में से कोई एक देश अगर जो है उसकी मंजूरी नहीं देता है तो फिर शामिल नहीं किया जाता है। और इनमें से अगर किसी ने भी हस्तक्षेप कर दिया तो फिर वो काम नहीं होना। कोई भी अगर मामला आगे बढ़ रहा है, अगर एक भी देश उसको नहीं मानता, अपने वीटो का प्रयोग कर दे तो वो काम रुक जाएगा। और भारत के साथ यही जो है कि एक प्रकार से हाल है कि जब भारत को ये चार देश जो है मंजूरी देते हैं उसको इसमें शामिल होने से अस्थायी देश में, मतलब उसकी सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में, तो ये चाइना जो होता है मना कर देता है। तो इस तरीके से ये कुछ प्रश्न थे जो मैंने आपको बताए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखेंगे। Okay, good night, I love you. बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। मैं आपके साथ हमेशा जुड़ा हुआ हूँ और मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, इसीलिए मैं उतना अच्छे तरीके से आपको समझा नहीं पा रहा हूँ, बोल नहीं पा रहा हूँ। तो आप लोग जो है जाहिर सी बात है थोड़ा सा हमारी मजबूरी को भी समझेंगे। ओके, बस जल्द ही एक बहुत जो है धमाकेदार एंट्री आपकी आपके लिए करूँगा मैं और एक अच्छे तरीके से आपके समक्ष आने वाला हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।